यस, तो आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं बजट पढ़ना, union budget. Union budget पढ़ेंगे कि का जो केंद्र का बजट होता है ये क्या है सर, बजट का मतलब क्या होता है। ठीक है, बजट का मतलब क्या होता है, तो सिंपल सा चीज आप लोग समझो कि बजट को अगर हम लोग नॉर्मल भाषा में बोले कि बजट मतलब क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास अभी 2 लाख रुपए आ जाते हैं, ठीक है, या तो आपने वो पैसे कहीं से कमाया या फिर कोई आपको देता है, और 2 लाख रुपए में आपको बोला जाता है कि आपका जो घर में बर्थडे पार्टी होने वाला है उन 2 लाख में ही आपको करना है। तो आप क्या करोगे, आप एक लिस्ट बनाओगे कि देखो यहाँ पे इतना खर्चा होने वाला है, यहाँ पे इतना खर्चा होने वाला है, इस जगह पे ना खाना बनाने वाले को 10,000 में ही बुक करना है, उससे ज्यादा बुक नहीं करना है, उससे ज्यादा उसको पैसा नहीं देना है। तो आप एक क्या करोगे, आप एक एस्टीमेट तैयार करोगे, आप एक रिसिप्ट तैयार करोगे कि कितना ज्यादा एक्सपेंडिचर होगा, कितना ज्यादा खर्चा होगा। तो उसी पूरे एस्टीमेट को बनाने को क्या बोलते हैं सर, वही पूरे एस्टीमेट को क्या बोलते हैं, बजट बोलते हैं। तो सर आप समझो ना, हमारा जो केंद्र सरकार है ये पूरे देश को संभाल रहा है, समझ रहे हो आप, ये पूरे देश को संभाल रहा है, पूरे हर एक मिनिस्ट्रीज को संभाल रहा है। ये देख रहा है कि रोडवेज में कितना पैसा जाना चाहिए, ये देख रहा है कि मिलिट्री में कितना पैसा जाना चाहिए, ये देख रहे हैं कि फार्मर्स को कितना पैसा मिलना चाहिए। तो इतने सारे जो मिनिस्ट्री हैं जो मिलके हमारे पूरे देश को चला रहे हैं सर सुचारू रूप से, तो इनका भी तो एक बजट होना चाहिए, इनका भी तो एक एस्टिमेट होना चाहिए कि यहाँ पे इतना पैसा खर्चा करना है हमने, कि कोविड आ गया, कोविड के लिए ये सब चीजें करनी हमें, जो मेडिकल सेक्टर है अब और हमको मेडिकल पार्क बन, जैसे सर कोविड आया, कोविड आने से पहले इतना डिमांड नहीं था कि मेडिकल पार्क बनना चाहिए, लेकिन कोविड के बाद हमें ये नेसेसिटी फील होता है कि कोविड के बाद ये नेसेसिटी फील होता है कि मेडिकल पार्क्स भी बनाया जाना चाहिए। कोविड से पहले अगर आप देखोगे तो सब खुश थे कि हाँ IT park बना देते हैं हम लोग भारत में, बस काम खत्म। लेकिन अब ये फील हो रहा है कि मेडिकल पार्क भी बनाना है, तो मेडिकल पार्क बनाने के लिए कितना बजट फिक्स होना चाहिए, कितना एक्सपेंडिचर लगेगा, वो भी तो हमें एस्टिमेट करना पड़ेगा ना। तो ये हर एक चीज, मतलब पूरे देश को सही ढंग से चलाने के लिए तो यूनियन गवर्नमेंट को भी तो एक बजट तैयार करना पड़ेगा ना कि कहाँ पे कितना, किस सेक्टर में कितना पैसा खर्चा करना है। कि हाँ हाईवेज बहुत ज़्यादा बन गया तो इस साल छोड़ दो, इस साल हाईवे में उतना हम लोग ध्यान नहीं देंगे। अच्छा इस वक्त ना पूरे दुनिया के ऊपर कोरोना का इफेक्ट बहुत ज़्यादा है तो हम लोग मेडिकल सेक्टर में ज़्यादा ध्यान देंगे। अरे यार मिलिट्री में भी मुझे ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि मिलिट्री बेसिस में भी मेक इन इंडिया मुझे करना है, पूरे हर एक चीज़ को मेक इन इंडिया करना है, इसीलिए हमें मिलिट्री में भी फोकस करना पड़ेगा। तो मिलिट्री का बजट बढ़ा दो, मतलब मिलिट्री का जो शेयर है वो बढ़ा दो बजट में। मतलब ये जो बजट होता है सर, union budget होता है, ये बजट है किसका? तो ये बजट होती है गवर्नमेंट का। मतलब जो गवर्नमेंट है वो देश में किस तरह से डेवलपमेंट लाना चाहती है, किस किस सेक्टर में कितना कितना पैसा खर्चा करना चाहती है, वो बताती है इस बजट से।
सर बजट का जो है ना वो डायरेक्टली इंपैक्ट पड़ता है मार्केट पे, डायरेक्टली इंपैक्ट पड़ता है मार्केट में, क्योंकि बजट के अनुसार ही, बजट के तरीके से ही गवर्नमेंट ये भी डिसाइड करती है कि किस चीज में कितना टैक्स लगेगा। ठीक है, अगर मान लो कि टीवी फ्रिज में ज्यादा टैक्स कर दिया तो टीवी फ्रिज बिकेगा उतना नहीं बिकेगा। अगर मान लो जूता चप्पल का टैक्स कम कर दिया तो जूता चप्पल सब खरीदने चल जाएगा। मतलब सर ये जो बजट है ना, ये हमारे पूरा कैपिटल को, पूरे इकोनॉमी को, पूरे मार्केट को भी डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करता है कहीं ना कहीं। समझ में आया आपको? ठीक है, तो सर ये बजट बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है, हमारे पूरे संविधान में ये जो वर्ड देख रहे हैं ना आप, बजट, ऐसा कोई वर्ड ही नहीं है, याद रखिएगा। हमारे पूरे संविधान में बजट नाम का कोई भी वर्ड नहीं है। ठीक है, हमारे पूरे संविधान में बजट नाम का कोई चीज नहीं है, बजट नाम का कोई वर्ड ही नहीं है। तो सर बजट मतलब क्या लिखा हुआ है हमारे संविधान में? हमारे संविधान में लिखा हुआ है annual financial statement, annual financial statement, annual financial statement. Sir annual financial statement लिखा गया है, कहीं पे भी बजट नहीं लिखा गया। मतलब एग्जाम में आपसे पूछेगा कि बजट जो है वो किस अनुच्छेद में लिखा गया है, ऑप्शन देगा 3 को और लास्ट में देगा नन ऑफ these, तो क्या मार्क आइएगा आप लोग? None of these, because sir budget नाम का कोई वर्ड है ही नहीं हमारे संविधान में। हमारे संविधान में बजट के लिए क्या वर्ड यूज किया गया है, क्या सेंटेंस यूज किया गया है? Annual financial statement. ये लोग दोनों भाई भाई है। एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अगर आप समझो तो एनुअल मतलब पूरे साल का, फाइनेंशियल मतलब क्या क्या खर्चा होने वाला है, और स्टेटमेंट मतलब रिसिप्ट। तो annual financial statement word use किया है हमारे संविधान में। Now you will ask me sir कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट किस अनुच्छेद में लिखा गया है हमारे संविधान में? तो अनुच्छेद 112, आर्टिकल 112, आर्टिकल 112 में एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का चर्चा किया गया है। ठीक है, तो what is annual financial statement? तो according to article 112 the constitution requires, मतलब requires the government to present a statement of estimated receipt and expenditure in respect to every financial year। मतलब क्या कहना चाह रहा है सर आर्टिकल 112 कि जो गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट को हर एक फाइनेंशियल ईयर में, हर एक वित्तीय वर्ष में एक बजट पेश करना पड़ेगा। और इस बजट में क्या होगा? इस बजट में बेसिकली होगा कि किस जगह पे आप कितना एक्सपेंडिचर करने वाले हो, किस जगह पे आप कितना ज्यादा एक्सपेंडिचर करने वाले हो, उस एक्सपेंडिचर्स का रिसिप्ट वगैरह they have to present it. मतलब क्या गवर्नमेंट के ऊपर ये जिम्मेवारी है कि वो बजट पेश करे हर साल? हाँ जी, हाँ जी, वो पेश करे, हर फाइनेंशियल ईयर का बजट वो पेश करे। और ऑब्वियस सी बात है, अगर आप लोग इकोनॉमिक्स पढ़े हैं कभी, तो फाइनेंशियल ईयर जो है ना वो मतलब किसी कंपनी का भी या फिर किसी देश का भी, मतलब अगर आप लोग टैक्स वगैरह पे करेंगे तो मतलब घर में कोई टैक्स वगैरह पे करता है तो उनसे पूछेगा कि फाइनेंशियल ईयर जो होता है ना वो अप्रैल 1 से स्टार्ट होता है और मार्च 31 तक होता है। मतलब अभी 2022 2022 का फाइनेंशियल ईयर खत्म होने वाला है। तो 2022 का फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट कब से हुआ था? 31 मार्च 2022 से स्टार्ट हुआ था, ठीक है, और खत्म होगा कब होगा? 1 अप्रैल 2023 में। समझ में आया आपको? तो this is the financial year. तो इस फाइनेंशियल ईयर मतलब एक फाइनेंशियल ईयर का पूरा बजट को पेश करने का जिम्मेवारी किसका है सर? गवर्नमेंट के ऊपर है। Is it clear? और बजट का मतलब क्या होता है? बजट का मतलब होता है कि कहां पे आप कितना एक्सपेंडिचर कीजिएगा, कहां पे आप कितना खर्चा कीजिएगा, कहां पे कितना एस्टिमेटेड रिसिप्ट लगेगा, मतलब कहां पे कितना ज्यादा एस्टिमेटेड आपको कितना लग रहा है कि यहाँ इस सेक्टर में इतना ज्यादा एस्टिमेटेड पैसा चाहिए हमें, ठीक है। ये पूरा चीज क्या होता है sir? This is budget. And क्या बजट हमारे संविधान में लिखा हुआ है? No sir. For budget a similar word is written, that is annual financial statement. Where it is written? It is written in article 112। क्या यहां तक क्लियर है सभी को? Is it clear? Is it clear? Next sir, अनुच्छेद 112 में यह तो लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट को हर वर्ष, हर फाइनेंशियल ईयर में, एवरी फाइनेंशियल ईयर में एक बजट पेश करना पड़ेगा, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट पेश करना पड़ेगा। क्या संविधान में ऐसा लिखा हुआ है कि इसी दिन पे करना पड़ेगा, इसी डेट पे करना पड़ेगा? No, it is not written. याद रखिएगा, हमारे संविधान में ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ है कि इसी डेट में आपको बजट पेश करना है, ठीक है। आपको कहीं नहीं लिखा हुआ है कि नहीं इसी डेट पे आपको करना पड़ेगा, नहीं तो आपका सरकार गिर जाएगी या फिर आप असंवैधानिक काम कर रहे हैं। It completely depends upon the government. तो हमारे देश में एक रिचुअल चला आ रहा था, या फिर एक समझ लो कि एक प्रथा चली आ रही थी कि फरवरी महीना का लास्ट वीक में, फरवरी महीना का लास्ट वीक में हमेशा जो बजट है इसको इंट्रोड्यूस किया जाता था parliament में, ठीक है, इसको पेश किया जाता था। 2017 से पहले, 2017 से पहले क्या रिचुअल था कि जो बजट है उसको फरवरी के लास्ट वीक में प्रेजेंट किया जाता था। परंतु 2017 के बाद क्या हो गया, आफ्टर 2017 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यह डिसाइड किया कि जो बजट है वो फरवरी के फर्स्ट वीक में इंट्रोड्यूस किया जाएगा। Is it clear? फरवरी के फर्स्ट वीक में इंट्रोड्यूस किया जाएगा। मतलब सर क्या गवर्नमेंट अपने हिसाब से, अपने सुविधा के अनुसार से, अपना कंसाइंस से क्या वो डिसाइड कर सकता है कि किस वक्त हमें बजट पेश करना है और किस वक्त नहीं करना है? हाँ जी, कर सकता है। It is not written in the constitution anywhere that up to this date और on this date the government have to present the budget. In the constitution of India, the only thing that is written that the government of India have to present a budget or annual financial statement every year for every financial year. बस इतना ही लिखा गया है, इससे ज्यादा नहीं लिखा गया है कुछ भी, ठीक है। तो ये एक फैक्ट है सर, आप लोग याद रखिए कि फरवरी के पहला वीक में, फरवरी के पहला वीक में सर अब किया जाने लगा है 2017 के बाद। लेकिन पहले क्या था, ठीक है, पहले क्या था, पहले क्या था सर, पहले लास्ट वीक में किया जाता था फरवरी के, ठीक है। चलो नेक्स्ट now sir article 112 को और अच्छे से पढ़ते हैं हम लोग। आर्टिकल 112 में क्या लिखा हुआ है, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 112 क्या लिखा हुआ है, the president shall in respect of every financial year cause to be laid before both the houses of the parliament a statement of estimated receipt and expenditure of the government of India for that year in <clears throat> this part referred to as the annual financial statement। मतलब सर सबसे पहला तो डेफिनेशन दे दिया एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है, estimated receipts and the expenditure of the government of India, कि कितना कहाँ पे एस्टिमेटेड रिसिप्ट है, क्या क्या कहाँ पे खर्चा होने वाला है, इसका ये एस्टिमेटेड वैल्यू है, ठीक है। और इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। लेकिन एक चीज यहाँ पे ऑब्जर्व करो सर, ये किसकी जिम्मेवारी होती है, ये कौन बोलता है, किसका ये काम है, किसका ये काम है करवाना, कौन बोलेगा कि ये करो? सर ये प्रेसिडेंट साहब का कर्तव्य है कि वो हर साल ऐसा करवाए, वो करते नहीं है। ध्यान से सुनिएगा, अगर आप इस वर्ड का कॉज टू बी लेड इसका मतलब समझे ना, इसका मतलब यह है कि उनका वो ये काम करवाते हैं, वो ये काम करवाते हैं, वो खुद नहीं करते हैं। याद रखिएगा एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा कि कौन करवाता है एनुअल बजट, हर साल कौन बोलता है कि ये करवाना है, ये एकदम करवाना, ये मैंडेटरी, ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है प्रेसिडेंट साहब की। लेकिन सर रिप्रेजेंट या फिर प्रेजेंट कौन करता है बजट को, बजट को parliament में प्रेजेंट कौन करता है, तो याद रखिएगा यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर करता है। मतलब सर ये करवाने का जिम्मेवारी किसका है, बजट पेश करवाने का जिम्मेवारी किसका है दोनों हाउसेस में? सर प्रेसिडेंट साहब का। लेकिन बजट को पेश कौन करता है, बजट को पेश कौन करता है? Union finance minister. समझ में आया आपको? दोनों में बहुत डिफरेंस है। किसी को ये बात नहीं समझ में आया तो मुझे बताएंगे आप, किसी को ये बात समझ में नहीं आया तो बताएंगे मुझे, ठीक है। तो आर्टिकल 112 में ये साफ साफ लिखा हुआ है कि जो प्रेसिडेंट साहब है ना, जो प्रेसिडेंट साहब है उनका जो है, उनका ये जिम्मेवारी है, उनका ये काम है कि वो ये चीज करवाए हर फाइनेंशियल ईयर में एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट वो दोनों हाउसेस में ले ऑफ करवाएं, वहां पे प्रेजेंट करवाएं। लेकिन ये कर्तव्य किसका है प्रेजेंट करने का? Union finance minister. समझ में आया आप लोगों को? चलो नेक्स्ट सर, ये जो बजट है ये किस टाइप का बिल जैसा बिहेव करता है? तो याद रखिएगा ये जो बजट है ना ये मनी बिल टाइप से बिहेव करता है। मनी बिल आप लोग को याद है क्या, मनी बिल, या फिर भूल गए? सर ये मनी बिल जैसा बिहेव करेगा, ठीक है। It is a type of money bill, it is not completely as money bill, but ये एक टाइप है सर, ये आप लोग कंसिडर कर सकते हैं मनी बिल जैसा, ठीक है, मनी बिल जैसा कंसिडर कर सकते हैं अपन इसको, ठीक है। चलो, तो अभी तक का डिस्कशन में हमें यह समझ में आया कि बजट क्या होता है सर, बजट क्या होता है, ओवरऑल क्या क्या खर्चा होने वाला है, ओवरऑल क्या क्या गवर्नमेंट नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में खर्चा करेगी, कहां कहां किस किस सेक्टर में खर्चा करेगी, ये चीज के बारे में गवर्नमेंट बताती है parliament को। नाउ सुनिएगा होता क्या है। अच्छा, एक स्टेटमेंट मुझे बताओ, अगर मुझे कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालना है तो किसका परमिशन लेना पड़ेगा? अगर कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालना है तो किसका परमिशन लेना पड़ेगा? अगर कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालना है तो सर जो डायरेक्टली इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है ना, जनता के द्वारा जो प्रत्यक्ष रूप से चुने गए हैं, उनका परमिशन लेना पड़ेगा। That means Lok Sabha, that means the legislative, जो विधान पालिका का हिस्सा है उनसे परमिशन लेना पड़ेगा, जो विधान पालिका का हिस्सा है उससे परमिशन लेना पड़ेगा। नाउ मतलब एक ही चीज हजार बारी, मतलब I don't <laughs> want to say again. चलो अच्छा एक बात बताओ, पीएम और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ये लोग क्या काम करते हैं? ये एग्जीक्यूटिव काम करते हैं कि लेजिस्लेटिव काम करते हैं? मतलब ये विधान पालिका का काम करते हैं या फिर कार्यपालिका का काम करते हैं? पीएम जो प्रधानमंत्री साहब हैं और जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हैं, ये लोग किस टाइप का काम करते हैं? तो याद रखिएगा, सुनिएगा ध्यान से, जो पीएम है ना, जो पीएम और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, हाँ इससे पता चल रहा है कि आप कितना क्लास में ध्यान देती हैं। चलो, पीएम और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है ना सर, ये लोग प्राइमरीली एक लेजिस्लेटिव है, ये लोग प्राइमरीली एक लेजिस्लेटिव है, मतलब इसका, इन लोगों का प्राइमरीली मतलब प्राथमिक काम क्या है? लेजिस्लेटिव का, लेजिस्लेटिव का। लेकिन ये लोग सेकेंडरी तौर पे एज अ एग्जीक्यूटिव काम करते हैं। अब किसी को ऐसा, कोई ऐसा है जिसको एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव में डिफरेंस नहीं समझ में आता, तो मैं सिंपल सी भाषा में कहना चाहता हूं, लेजिस्लेटिव वो होते हैं, विधान पालिका का हिस्सा वो होते हैं जो कानून बनाते हैं, जो कानून बनाते हैं। और एग्जीक्यूटिव वो होते हैं जो वो बनाए गए कानून को इंप्लीमेंट करते हैं। समझ में आया आपको? जैसे जो हमारा लोकसभा या फिर राज्यसभा जो parliament है वो कानून बनाती है सर, और उसको इंप्लीमेंट कौन करवाती है? तो आप लोग देखते होंगे मोदी साहब आके, मित्रों ऐसा ऐसा स्कीम बना है, इसको इंप्लीमेंट करना है, ऐसे ऐसे करना है, ठीक है। कौन इंप्लीमेंट करवा रहा है सर? पीएम साहब। लेकिन क्या पीएम साहब लोकसभा का या फिर राज्यसभा का हिस्सा नहीं थे? है सर, है। मतलब पीएम साहब जो हैं वो एक लेजिस्लेटिव भी हैं, लेकिन उनका एक और कर्तव्य है एग्जीक्यूटिव का। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं सर, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो लोग लेजिस्लेटिव तो हैं ही, लेकिन उनका एक और काम है एग्जीक्यूटिव की तरह। और क्या मैंने आप लोग को कभी पढ़ा है कि executive is responsible, executive is responsible to whom? Executive is responsible to legislature. Executive is responsible to legislature. मतलब जो कार्यपालिका के जो लोग हैं वो विधानपालिका के लोग के अधीन काम करते हैं, आंसरेबल होते हैं उनको। मतलब एक बात देखो, मैंने आपको थोड़ा देर पहले एक चीज समझाया कि ये बजट किसका है, ये बजट किसका है? विपक्षी पार्टी का है क्या या फिर रूलिंग पार्टी का है? सर रूलिंग पार्टी का है। जनता बना रही है बजट, कहां जी रहे हो आप? सर रूलिंग पार्टी का है, रूलिंग पार्टी का बजट है। मतलब रूलिंग पार्टी का मतलब सर गवर्नमेंट, जो सरकार में अभी है उस सरकार का बजट है। सरकार डिसाइड कर रही है कि किस सेक्टर में क्या क्या खर्चा करना है, कहां पे जाके मुझे क्या क्या एक्सपेंडिचर करना है। तो ये सरकार की बजट है। ये बजट किसका है? सरकार का। और सरकार में बेसिकली होता कौन कौन है, एक गवर्नमेंट के अंदर होता कौन कौन है सर? पीएम और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। इतना समझते हैं आप लोग? पीएम और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, क्या इतना समझते हैं आप लोग कि एक गवर्नमेंट के अंदर कौन कौन होगा सर? पीएम होगा और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगा। और अगर इसी को स्टेट गवर्नमेंट में देखा जाए तो सीएम और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, ठीक है। और अभी मैंने आपको समझाया कि सर पीएम और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्या है। सर है तो वो बेसिकली, है तो वो प्राइमरीली लेजिस्लेटिव का हिस्सा, पर वो एग्जीक्यूटिव के तरह भी काम करते हैं, वो एग्जीक्यूटिव की तरह भी काम करते हैं। Now tell me one thing, ये एग्जीक्यूटिव वाले चाहते हैं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालना, क्या ऐसा हो सकता है? No sir. क्यों? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालना का जिम्मेवारी किसके पास है? सिर्फ और सिर्फ लेजिस्लेटिव के पास, सिर्फ और सिर्फ लेजिस्लेटिव के पास। लोकसभा, लोकसभा, लोकसभा क्या है सर? लेजिस्लेटिव है, वो विधान पालिका है, सिर्फ और सिर्फ विधान पालिका का विधान पालिका का ये हक है कि वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकाल सके। तो पीएम और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्या बोलता है कि भैया ये है बजट, ये हमारा बजट, इस बजट को इसीलिए लोकसभा में पेश किया जाता है सर, इसीलिए इस बजट को लोकसभा में पेश किया जाता है। उसके बाद जैसे पेश होता है ना, ये बजट कौन पेश कर रहा है, सबसे पहला चीज ये बजट है किसका सर, ये गवर्नमेंट का बजट है। गवर्नमेंट में होते कौन कौन है सर, पीएम साहब और council of minister. Sir PM साहब और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर इस बजट को कहां पेश करेंगे, लोकसभा के पास प्रेजेंट करेंगे। क्यों? क्योंकि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से अगर पैसा निकालना है तो किसका परमिशन लेना पड़ेगा सर, लेजिस्लेटिव का परमिशन लेना पड़ेगा। इसीलिए इस बजट को कहां पेश किया जाएगा सर, लोकसभा में। अब लोकसभा में पेश हो गया ये बजट, तो जो विपक्षी दल हैं या फिर जो लेजिस्लेटिव का हिस्सा है जो कि रूलिंग पार्टी में नहीं है, वो लोग क्या पूछते हैं, चलो ठीक है इस साल का तो तुम बता रहा है, फॉर एग्जाम्पल इस साल का तो चलो तुम बता रहा है कि क्या क्या बजट होने वाला है, पहले हमको ये बताओ पिछले साल जो पैसा दिए थे वो कहाँ कहाँ खर्चा किया। समझ में आया आपको? बजट पेश करने का एक ही मतलब मेन काम क्या है ना सर, कि जो पैसों का ब्यौरा है वो लेजिस्लेटिव अपने पास रखती है, और जब तक लेजिस्लेटिव जो विधान पालिका है जब तक वो ना चाहे तब तक पैसा नहीं निकल सकता, जब तक विधान पालिका ना चाहे तब तक पैसा नहीं निकल सकता। तो सर बजट पेश किया जा रहा है लोकसभा में, जैसे ही लोकसभा में बजट पेश किया जाता है ना, तो जो लेजिस्लेटिव है वो पूछती है, जो गवर्नमेंट से पूछती है कि अच्छा गवर्नमेंट ये बताओ पिछले साल जो तुम इतना पैसा लिया था बजट के नाम पे, क्या वो बजट खर्चा किया तुम, कहाँ कहाँ खर्चा किया, हमको दिखाओ, रिसिप्ट दिखाओ। तो गवर्नमेंट दिखाती है सर पुराने साल का कि हाँ देखो यहाँ यहाँ पे हम लोग ने खर्चा किया है, ठीक है। अब जब इतना कुछ दिखा दिया, फिर से पूछती है लेजिस्लेटिव कि चलो ठीक है तुम तो दिखा दिया, अब हमको बताओ कि इस साल क्या क्या खर्चा करने वाले हो। फिर गवर्नमेंट अपना नेक्स्ट ईयर का प्लान बताती है कि देखिए मिलिट्री सेक्टर में मुझे इतना खर्चा करना है, एजुकेशन में इतना खर्चा करना है, हाईवे रोड्स एंड हाईवेज में इतना खर्चा करना है, एंड ब्ला ब्ला ब्ला। समझ में आया आपको कि बजट का मूल उद्देश्य क्या है सर, कि जो लेजिस्लेटिव है उसको अवगत कराना कि देखो मेरा प्लान ये ये है। क्या आपको ओवर मतलब लेमन भाषा में मैं आपको समझाना चाहता हूं कि बजट करता क्या है। समझ में आया आपको यहां तक? क्या आपको यहां तक समझ में आया सभी को? चलो <clears throat> good. अब सर एक ना हिस्ट्री है, एक हिस्ट्री जुड़ा हुआ है बजट से, एक हिस्ट्री जुड़ा हुआ है बजट से। क्या हिस्ट्री जुड़ा हुआ है? आज से बहुत साल पहले 1924 के वक्त जो बजट है ना सर, एक बजट पेश नहीं किया जाता था। मतलब 1924 ऑब्वियसली है, ऑब्वियसली बात है कि सर ईस्ट इंडिया कंपनी का बात हो रहा है। तो 1924 के वक्त क्या होता था ना कि एक बजट पेश नहीं होता था, दो बजट पेश होता था। अब आप पूछोगे कौन कौन सा? सर एक बजट होता था जनरल बजट, जनरल बजट, और एक बजट होता था रेलवे का बजट, रेलवे बजट। क्या होता था 1924 के वक्त कि दो टाइप का बजट पेश किया जाता था अलग अलग, एक था जनरल बजट और एक था railway budget. Sir general budget में क्या डिस्कस किया जाता था? जनरल बजट में वो हर चीज के बारे में डिस्कस किया जाता था जो देश से रिलेटेड है। फॉर एग्जाम्पल सरकार कहाँ कहाँ खर्चा करना चाहती है, मिलिट्री में करना चाहती है, हाईवेज में करना चाहती है, एजुकेशन सेक्टर में करना चाहती है, IT sector में करना चाहती है, सर <clears throat> medical field में करना चाहती है, या फिर जो भी। परंतु रेलवे बजट अलग से निकाला जाता था। अब रेलवे बजट में क्या होता है? रेलवे बजट में सिर्फ और सिर्फ रेलवे के बारे में बात किया जाता था कि देखो रेलवे में ये ये चीजें होना चाहिए, रेलवे को ऐसे बूस्टअप करना है, रेलवे के बिजनेस को ऐसे करके आगे बढ़ाना है। अब क्यों करता था? सिंपल सी बात है, इसलिए करता था ना, मतलब उनका सोच ये क्या था कि सर रेलवे को जो है ना, रेलवे को सुचारू रूप से चलाने के लिए, रेलवे को एक प्रॉफिटेबल बिजनेस बनाए रखने के लिए उसका बजट अलग से आना चाहिए। ऐसा एक कमेटी आया था सर, उस कमेटी का नाम है एकवर्थ कमेटी, लिख लीजिएगा, एकवर्थ कमेटी। एकवर्थ कमेटी के रिकमेंडेशन पे 1924 से ये चीज लागू होने लगा। याद रखना, एकवर्थ कमेटी के अनुसार 1924 के बाद से भारत में दो टाइप का बजट आने लगा, दो अलग अलग बजट आता था। एक था जनरल बजट, जनरल बजट मतलब पूरा ओवरऑल जितना भी चीज है ना भारत का उसके बारे में बात करेगा, एक्सेप्ट the railways, railways के अलावा जितना भी चीज है ना सबके बारे में बात करेगा। और रेलवे बजट में क्या था सर, सिर्फ और सिर्फ रेलवे के बारे में बात करेगा, ठीक है। ये कौन से <clears throat> committee के रिकमेंडेशन था सर? Acworth committee. लेकिन 2017 में एक नया चीज हुआ 2017 में, और आपको जान के ये आश्चर्य होगा, 2016 तक ना ऐसा ही चलता रहा। 2016 तक, मतलब 2016 तक हमारे देश में दो अलग अलग बजट पेश किए जाते थे। एक था जनरल बजट जिसमें देश के हर एक सेक्टर के बारे में बात किया जाता था एक्सेप्ट the railways, और फिर से पेश किया जाता था रेलवे बजट जिसमें सिर्फ और सिर्फ रेलवे के बारे में बात किया जाता था कि रेलवे का क्या क्या प्रोग्राम है, कि वो किस टाइप का बुलेट ट्रेन लाने वाली है, ये सड़ू ट्रेन लाने वाली, कुछ भी लाने वाली है, मतलब उसमें सिर्फ और सिर्फ रेलवे के बारे में बात होता था, ठीक है। 2016 तक यही सिस्टम चलता था। लेकिन 2017 में एक कमेटी बनाया गया, उस कमेटी का नाम था विवेक देवरॉय कमेटी। विवेक देवरॉय कमेटी, ये है विवेक देवरॉय साहब, ठीक है, याद रखिएगा, विवेक देवरॉय कमेटी। एक कमेटी बनाया गया विवेक देवरॉय कमेटी। इस कमेटी के सिफारिश में क्या किया गया ना कि बोला गया कि देखो ये सब सिर्फ फालतूपन है, झूठ मूठ का दो को बजट लाते हो, ज्यादा दिमाग खराब भी होता है, इधर इसको भी देखो उसको भी देखो। तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को बोला देखो इससे कोई फायदा नहीं हो रहा है, एकदम फालतू चीजें, दोनों को मर्ज कर दो।
दोनों को मर्ज करके सिंपल सा है एक बजट, सिंगल बजट निकालो। तो 2017 से एक नया चेंज आया हमारे बजट के प्रोसेस में। क्या चेंज आया सर? कि हम लोग रेलवे बजट को और जनरल बजट को एक दूसरे के साथ मर्ज कर दिए और सिंगल बजट पेश करने लगे। मतलब 2017 के बाद क्या होने लगा, 2017 के बाद क्या होने लगा कि सिर्फ और सिर्फ एक ही बजट पेश किया जाता है और उस बजट में रेलवेज भी इंक्लूडेड होता है। Is it clear? <clears throat> सबको समझ में आया? अरे हाँ या ना बोलो भाई, सबको समझ में आया? ठीक है, चलो सबको समझ में आया ये चीज। चलो नेक्स्ट, अब सुनिएगा ध्यान से सर, बजट जो है इसको पास करने का प्रोसेस क्या होता है। तो आप लोग सबसे पहले मुझे ये एक बात बताएंगे, बजट को इंट्रोड्यूस करना या फिर बजट को प्रेजेंट करने का कर्तव्य किसका है? बजट को इंट्रोड्यूस करना या फिर बजट को प्रेजेंट करने का कर्तव्य किसका है, ड्यूटी किसका है? किसका है duty sir? Union finance minister. वो लोग जो बैठे के आराम से सो रहे हैं, ठीक है, क्लास में के आराम से सो रहे हैं, ठीक है, तो मत सोइए क्योंकि हर एक वर्ड इंपॉर्टेंट है। यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर का ये कर्तव्य है, ये ड्यूटी है बजट को पेश करने का। और किसका ये कर्तव्य है कि ये बजट, ये एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट सुचारू रूप से प्रेजेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये किसके जिम्मेवारी है, इसको करवाना किसके जिम्मेवारी है? प्रेसिडेंट साहब की। ठीक है, चलो अब मैं प्रोसेस बताता हूं, अब मैं प्रोसेस बताता हूं किस प्रोसेस से बजट तैयार किया जाता है। ठीक है, बजट किस तरीके से तैयार किया जाता है। ठीक है, तो process for the formation of budget. Sir government budget तैयार कैसे करती है, गवर्नमेंट जो है ये बजट तैयार कैसे करती है, ये देखेंगे हम लोग। ठीक है, सुनना ध्यान से। सबसे पहला चीज कि सर जैसे ही मैंने आपको बताया कि बजट आज के वक्त में, क्या मुझे बता पाओगे आप लोग आज के वक्त में बजट को किस वक्त में पेश किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, किस महीने में पेश किया जाता है, किस वीक में पेश किया जाता है?
चलो सुनिएगा ध्यान से, process for the formation of budget, ठीक है सर। ये किसका रिस्पॉन्सिबिलिटी है? सबसे पहला चीज किसका रिस्पॉन्सिबिलिटी है? तो ministry of finance, finance ministry, ministry of finance का रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो मतलब उसका ये रिस्पॉन्सिबिलिटी कर्तव्य है कि वो बजट बनाए। और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का हेड कौन होता है सर? फाइनेंस मिनिस्टर, ऑब्वियस सी बात है, फाइनेंस मिनिस्टर। तो कहीं ना कहीं ये फाइनेंस मिनिस्टर का हेड, फाइनेंस मिनिस्टर का ये कर्तव्य है कि बजट सही टाइम पे बने। चलो, मैंने अभी थोड़ा देर पहले आप लोगों से पूछा था कि सर हमारे देश में अभी के वक्त जो बजट है वो किस वक्त पेश किया जाता है? तो फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में, फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में, मतलब फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में बजट पेश करना है। तो सर उसका जो तैयारी है ना वो पिछले साल अगस्त सितंबर से ही स्टार्ट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल अभी 2023 फरवरी में, अभी 2023 जो फरवरी आने वाला है उसमें बजट पेश किया जाना है, बजट को पेश किया जाना है। तो इसका प्रिपरेशन कब से लग गया होगा, गवर्नमेंट कब से इस चीज का प्रिपरेशन करने लग गई होगी? पिछले साल अगस्त सितंबर से, मतलब अगस्त सितंबर 2022 से ही गवर्नमेंट एकदम तैयार हो गया कि हाँ चलो अगले साल पेश करना है तो अभी से तैयार हो जाते हैं हम लोग, ठीक है। तो अगस्त या फिर सितंबर 2022, अगस्त सितंबर 2022 से ही गवर्नमेंट मतलब मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस लग जाता है सर बजट को फॉर्म करने में, बजट को बनाने में। तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है, सबसे पहला स्टेप क्या होता है? तो सुनिएगा ध्यान से। सबसे पहला स्टेप, फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो बात करता है किससे? एक डिपार्टमेंट है, उस डिपार्टमेंट का नाम है department of finance, sorry the department of economic affair, the department of economic affair. ये जो डिपार्टमेंट है ना ये फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर ही काम करता है, ये फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर ही आता है, ठीक है। मतलब फाइनेंस मिनिस्ट्री बड़ा है, उसका एक सब पार्ट है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर। तो जो फाइनेंस मिनिस्टर है ना वो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर को ये बोलता है कि अरे डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर, तुम लोग एक बजट सर्कुलर रिलीज करो। याद रखिएगा, सबसे पहला स्टेप क्या होता है फॉर्मेशन में, बजट का फॉर्मेशन में, कि finance minister department of economic affairs को ये बोलता है कि डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंस अफेयर आप लोग एक बजट सर्कुलर रिलीज करो। Now what is budget circular, मतलब पहला स्टेप तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि सबसे पहला स्टेप बजट बनाने में क्या है सर, बजट सर्कुलर को रिलीज करना। Now what is budget circular? Sir ये बजट सर्कुलर एक टाइप का आप समझ लो कि एक टाइप का नोटिस है, एक टाइप का नोटिस है जो हर एक मिनिस्ट्री को भेजा जाता है। ऑब्वियस सी बात है सर, हमारा जो गवर्नमेंट है उसमें बहुत सारा मिनिस्ट्रीज है, हर एक मिनिस्ट्री को ये बजट सर्कुलर भेजा जाता है और ये बोला जाता है कि देखो तुम लोग को अपना मिनिस्ट्री को चलाने के लिए कितना पैसा चाहिए, कितना पैसा चाहिए हमको ये बताओ। दूसरा चीज, वो पैसा का तुम क्या करने वाला है, क्या क्यों चाहिए उतना पैसा तुमको, उसका जस्टिफिकेशन भी बताओ। मतलब बजट सर्कुलेशन जो है वो हर एक जितना भी मिनिस्ट्री है ना सर, जितना भी मिनिस्ट्री है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उन सभी के पास भेजा जाता है। और बजट सर्कुलर में क्या बोला जाता है कि सभी मिनिस्ट्री को पैसा चाहिए, अगर तुम्हें पैसा चाहिए तो कितना पैसा चाहिए, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है सर, सब मिनिस्ट्री को अपना मिनिस्ट्री चलाने के लिए, हर एक मंत्रालय को अपना मंत्रालय को सुचारू रूप से चलाने के लिए पैसा चाहिए होगा, और कितना पैसा चाहिए होगा वो कौन बता सकता है अच्छा से, वही मंत्रालय बता सकता है। और इसीलिए जो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स है ये बजट सर्कुलर रिलीज करती है और हर एक मंत्रालय में भेजती है, और उन मंत्रालयों से ये पूछती है कि तुमको कितना पैसा चाहिए बताओ। वो बोलती है हाँ मुझे 100 करोड़ चाहिए। For example road and highways, ministry of road and highways, वो लोग बोल रहा है कि हाँ मुझे 100 करोड़ रुपया चाहिए, तो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स बोलेगा अरे पागल, 100 करोड़ चाहिए ठीक है, काहे चाहिए, what where is the justification, justification कहाँ है, हमें बताओ भी तो सही कि किस लिए चाहिए, क्योंकि अगला हमसे पूछेगा, हमसे parliament में पूछेगा कि ये रोड एंड हाईवेज को 100 करोड़ काहे दे रहे हैं, तो हम क्या बोलेंगे उस वक्त, मेरे पास तो कुछ होगा नहीं बोलने के लिए। तो क्यों चाहिए तुम्हें उतना, क्यों उतना पैसा चाहिए तुमको, तो वो भी बताता है। मतलब सर बजट सर्कुलर रिलीज किया जाता है और भेजा जाता है हर एक मिनिस्ट्री को, ताकि हर एक मिनिस्ट्री बता सके कि उनको कितना ग्रांट चाहिए। और इसी ग्रांट को पढ़े लिखे लोग क्या बोलने लगते हैं, डिमांड ऑफ ग्रांट। मतलब कितना ग्रांट चाहिए सर, कितना पैसों का डिमांड है तुम्हारा, कितना पैसों का डिमांड है। तो डिमांड ऑफ ग्रांट्स पता लगाने के लिए डिफरेंट डिफरेंट मंत्रालयों का डिमांड ऑफ ग्रांट्स पता लगाने के लिए बजट सर्कुलर को रिलीज किया जाता है। और डिमांड ऑफ ग्रांट में क्या क्या चीज होता है सर, सबसे पहला चीज कितना पैसा चाहिए, कितना पैसा चाहिए, कितना कितना पैसा चाहिए ये बताओ, और उसके बाद क्यों उतना पैसा चाहिए उसका जस्टिफिकेशन दो। ये दो चीज होता है डिमांड ऑफ ग्रांट्स में। तो आपको क्या समझ में आया, what is demand of grants, what is grant, demand of grant समझ में आया आप लोगों को? फिर से समझाता हूँ, सुनिएगा ध्यान से। सर बजट का फॉर्मेशन के लिए कौन सा मंत्रालय जिम्मेवार है? Ministry of finance. Ministry of finance का हेड कौन है, माई बाप कौन है सर? Finance minister.
Finance minister department of economic affairs को बोलता है कि देखो अगस्त सितंबर का वक्त है, अब हम लोग को बजट बनाना स्टार्ट करना है, तो एक काम करो तुम बजट सर्कुलर रिलीज करो। तो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स बोलता है ठीक है, बजट सर्कुलर रिलीज कर दिया जाता है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के द्वारा और हर एक मंत्रालय को भेज दिया जाता है। हर एक मंत्रालय अपने हिसाब से अपना खर्चा को देख के कि उसको फर्दर क्या क्या करना है, उसको किस किस सेक्टर में, उसको किस किस कार्य में यूज करना है, अपने हिसाब से वो डिमांड ऑफ ग्रांट्स तैयार करता है। और डिमांड ऑफ ग्रांट्स में क्या होता है कि मेरे मंत्रालय को कितना पैसा चाहिए और क्यों चाहिए, ये दो चीज होता है। और ये सभी मंत्रालय सब डिमांड ऑफ ग्रांट्स को फिर से भेज देता है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के पास। मतलब एक चीज ऑब्जर्व करो, क्या डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के पास अब एक पूरा डेटा आ गया कि हर मंत्रालय को कितना कितना पैसा चाहिए, हर मंत्रालय को कितना कितना पैसा चाहिए, ये समझ में आ गया डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स को। तो क्या ये चीज हेल्पफुल नहीं होगा फाइनेंस मिनिस्टर के लिए कि बजट में क्या क्या चीज होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? समझ में आया? ये काम होता है। तो this is the step one, ये स्टेप वन है पूरा बजट फॉर्मेशन का। स्टेप टू क्या है सर? एक और डिपार्टमेंट है फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर, एक और डिपार्टमेंट है फाइनेंस मिनिस्ट्री का अंदर, उस डिपार्टमेंट का नाम है department of revenue, department of revenue, department of revenue. Now ये भी सर फाइनेंस वित्त मंत्रालय के अंतर्गत ही काम करता है, ठीक है। ये क्या करता है सर, डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू क्या करता है? ये प्री बजटिंग मीटिंग करता है, प्री बजटिंग मीटिंग करता है। अब देखो प्री बजटिंग, सबसे पहला वर्ड हो रहा है प्री, प्री मतलब बजट से पहले, प्री बजटिंग मतलब बजट पेश करने से पहले बहुत सारा मीटिंग करता है। सर किसके साथ करता है? बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन लोग के साथ करता है, बहुत बड़े बड़े उद्योगपति लोग के साथ करता है, जो different different sir important institution है हमारे भारत में उनसे करता है। क्यों करता है? ताकि डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू को ये चीज समझ में आए कि सर भारत में आज नीड क्या है, भारत के लोगों को क्या चाहिए। डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू प्रेस से भी वार्तालाप करता है कि प्रेस वाले, क्योंकि प्रेस से हम लोग को पता चलेगा कि लोगों को क्या चाहिए, ठीक है। तो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू कोशिश ये करता है कि वो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मीटिंग करे हर वो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट के साथ, जिससे ये पता चल सके कि भारत के लोगों को क्या चाहिए, भारत के लोगों को किस चीज में कितना डेवलपमेंट चाहिए, ठीक है। तो वो ओवरऑल नॉलेज पाने के लिए डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू जो है वो प्री बजटिंग मीटिंग करता है। अब सर प्री बजटिंग मीटिंग्स का फायदा क्या हुआ? आपको तो ये बात समझ में आना चाहिए कि फायदा क्या हुआ। फायदा ये हुआ कि डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू को अब वाइडर एस्पेक्ट्स में पता है कि सर भारत की जनता, भारत के लोग क्या चाह रहे हैं, भारत के उद्योगपति क्या चाह रहे हैं, भारत का जो बिजनेसमैन है वो क्या चाह रहा है, भारत के जो मेडिकल इंस्टीट्यूशन है वो क्या चाह रही है, भारत के जो प्रेस वाले हैं वो क्या चाह रहे हैं। समझ में आ रहा है? डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू का ये काम होता है कि वो प्री बजटिंग मीटिंग्स करे और डेटा को कलेक्ट करे। नाउ अब इतना करते करते ना सर जनवरी का टाइम आ जाता है, जनवरी का टाइम अगस्त से स्टार्ट किया था, अब जनवरी पहुंच गया। अब बताओ फाइनेंस मिनिस्टर के पास क्या क्या डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले तो फाइनेंस मिनिस्टर के पास अवेलेबल है कि कितना कितना डिमांड ऑफ ग्रांट्स आया है हर मिनिस्ट्री से, क्यों मतलब हर मिनिस्ट्री कितना कितना डिमांड ऑफ ग्रांट मांगा है, किस मिनिस्ट्री को कितना कितना पैसा चाहिए, इस बात का डेटा है, ठीक है। दूसरा चीज सर, क्या एक्सपेक्टेशन है, what is the expectation of the people of India from the government of India, लोगों का क्या एक्सपेक्टेशन है गवर्नमेंट से कि कैसा बजट गवर्नमेंट पेश करे, इसका भी डेटा प्रेजेंट है। कैसे प्रेजेंट है? इस प्री बजटिंग मीटिंग के लिए के वजह से। समझ में आया आप लोगों को? हाँ जी, ये दो डेटा प्रेजेंट है फाइनेंस मिनिस्टर के पास। समझ में आया आप लोगों को? सर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को ये चीज़ पता चलता है कि क्या क्या डिमांड ऑफ ग्रांट चाहिए हर मिनिस्ट्री को, ये पता चलता है बजट सर्कुलर से, ठीक है, बजट सर्कुलर से, और एक्सपेक्टेशन क्या क्या है लोगों का गवर्नमेंट से, ये पता चलता है प्री बजटिंग मीटिंग से। नाउ अब फाइनेंस मिनिस्टर के पास इतना इंफॉर्मेशन होता है। अब फाइनेंस मिनिस्टर क्या करता है कि ये पूरे इंफॉर्मेशन को लेके जाता है कैबिनेट मिनिस्टर्स के सामने, cabinet minister plus the PM, प्रधानमंत्री, वो लोग के सामने पेश करता है कि देखो मेरे पास ये ये डेटा है और हमारा जो बजट है वो कुछ ऐसा होना चाहिए, ठीक है, कुछ इस प्रकार से होना चाहिए, क्योंकि ये ये डेटा मुझे प्राप्त हुआ डिफरेंट डिफरेंट मंत्रालयों से और लोगों से, कि लोगों का मतलब जो प्री बजटिंग मीटिंग हुआ उनसे हमें ये समझ में आया कि देखो ये ये एक्सपेक्टेशंस है लोगों का हमसे, हमारी सरकार से, ठीक है। तो कैबिनेट मंत्री और जो प्रधानमंत्री वो हर एक बात को सुनते हैं, ठीक है। उसके बाद कैबिनेट मंत्री और प्रधानमंत्री ये मांगते हैं फाइनेंस मिनिस्टर से कि चलो मुझे ये बताओ कि पिछले साल का, प्रीवियस ईयर का, पिछले साल का डिमांड ऑफ ग्रांट कितना था। मतलब अब आप लोगों को डिमांड ऑफ ग्रांट का मतलब समझ में आ रहा होगा कि demand of grant is nothing, it is the requirement of the money from the ministries, कितना पैसा चाहिए हर एक मिनिस्ट्री को। तो पिछले साल का, पिछला बजट का क्या डिमांड ऑफ ग्रांट था, तो सबसे पहले कैबिनेट मंत्री लोग ये मांगता है। उसके बाद क्या मांगता है कि ये हमें बताओ कि अभी जो आने वाला है, मतलब नेक्स्ट ईयर जो हम लोग बजट पेश करने वाले हैं उस वक्त कितना डिमांड ऑफ ग्रांट मांगा गया है मिनिस्ट्री से, ठीक है, ये बात डिस्कस होता है। इसके बाद अच्छा एक बात बताओ, अभी पूरा इंटरनेशनल मार्केट में, पूरा इंटरनेशनल या फिर ग्लोबल रीजन में क्या क्या इकोनॉमिक रिपोर्ट्स आया है, जैसे फॉर एग्जांपल IMF का रिपोर्ट्स आता है सर, वर्ल्ड बैंक का रिपोर्ट आता है, तो ये रिपोर्ट्स को भी अच्छा से खंगाला जाता है, पढ़ा जाता है, समझा जाता है इनके द्वारा, ठीक है। चलो इसके ऊपर भी डिस्कशन हो जाता है। इसके बाद ये लोग फिर से क्या चीज मांगते हैं, ये लोग बोलते हैं कि अच्छा एक बात बताओ, अभी जो स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स हैं पिछले साल का वो कितना है।
प्रीवियस ईयर का स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स कितना है। अब इसका मतलब क्या होता है, सुनना ध्यान से। अगर आपको थोड़ा भी इकोनॉमिक्स पता है तो स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट का मतलब होता है कि पूरा बही खाता बताओ कि जो पैसा मिला था उसमें कितना पैसा खत्म हो चुका है और कितना पैसा अभी बाकी है, कितना पैसा एक्चुअल है और कितना पैसा एस्टिमेटेड है। इसका मतलब होता है statement of accounts. Statement of accounts का मतलब ये सिंपल सा आप समझ सकते हो, ठीक है। स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स का मतलब कितना उसमें एक्चुअल्स हैं और कितना उसमें एस्टिमेटेड वैल्यूज हैं, ठीक है। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, ये काम कब हो रहा है, ये डिस्कशन कब हो रहा है सर, ये जनवरी के वक्त में डिस्कशन हो रहा है। मतलब क्या वित्तीय वर्ष अभी खत्म हो चुका है? नहीं, वित्तीय वर्ष अभी चल रहा है, नेक्स्ट वित्तीय वर्ष के लिए हम लोग बात कर रहे हैं। तो अभी गवर्नमेंट के पास पैसा तो है ना भाई, अभी तो गवर्नमेंट के पास पैसा है ना इस वित्तीय वर्ष के लिए। तो वही पूछता है कैबिनेट मंत्री फाइनेंस मिनिस्टर से कि ये बताओ कि हमारा जो स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट है उसमें कितना एक्चुअल्स है और कितना एक्सपेंडिचर्स है, ठीक है। तो ये बताया जाता है, कितना एस्टिमेट्स हैं ये बताया जाता है। इसके बाद फिर कैबिनेट मंत्री लोग ये पूछता है कि अच्छा एक बात बताओ, जो पहले का जो मतलब हमारे से पहले वाला जो गवर्नमेंट है वो लोग किस टाइप का पॉलिसीज लाया था। मतलब सर जो प्रीवियस पॉलिसीज होता है ना, प्रीवियस इकोनॉमिक पॉलिसीज जो होता है ना, उसके बारे में भी डिस्कस किया जाता है। जो पुराने जो गवर्नमेंट्स हैं उनके द्वारा क्या क्या इकोनॉमिक पॉलिसीज लाया गया है उनके बारे में भी डिसाइड किया जाता है, उनके बारे में भी डिस्कस किया जाता है, ठीक है। इसके अलावा और किस चीज के ऊपर डिस्कस किया जाता है सर, पूछा जाता है कि एक बात बताओ, अभी टैक्स में क्या क्या चेंजेस लाना है, टैक्स में क्या क्या प्रपोजल लाना है, मतलब जीएसटी बढ़ाना है, घटाना है, क्या करना है, मतलब बताओ मुझे, इस ये वाले टैक्स को बढ़ाना है, घटाना है, क्या करना है, इस चीज में टैक्स ऐसा करना है, बढ़ाना है, घटाना, क्या कैसे करना है। तो टैक्सेस के ऊपर भी बात किया जाता है। तो ये पूरा मीटिंग होता है sir, finance ministry, cabinet minister और प्राइम मिनिस्टर सबके साथ में। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद फाइनली टैक्स प्रपोजल से पहले मैंने ये बताया कि पिछले गवर्नमेंट्स का जो प्रीवियस गवर्नमेंट्स हैं उनका इकोनॉमिक पॉलिसी कैसा रहा था, उनका इकोनॉमिक पॉलिसी कैसा था सर, उनका इकोनॉमिक पॉलिसी किस चीज पे ज्यादा फोकस कर रहा था, उस पर भी हम लोग चर्चा करता है ये लोग बैठ के, ठीक है। फाइनली क्या होता है, फाइनली ये लोग सब एक टेबल पे आके ये डिसाइड करते हैं कि हाँ ये हमारा बजट होना चाहिए, ये हमारा बजट होना चाहिए। उसके बाद फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो जो लोकसभा का जो सेक्रेटरी जनरल होता है, जो ias होता है, सेक्रेटरी जनरल जो होता है सर लोकसभा का, उसको इन्फॉर्म किया जाता है फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा कि हाँ हमारा बजट तैयार हो गया है। फिर ये जो सेक्रेटरी जनरल होता है लोकसभा का, ये लोकसभा के स्पीकर को बोलता है कि हाँ भैया देखिए ये लोग का बजट तैयार हो गया है। और फिर ऐसे ही हवा उड़ते उड़ते कहाँ पहुंच जाता है, प्रेसिडेंट साहब के पास पहुंच जाता है। फिर प्रेसिडेंट साहब बोलते हैं कि हाँ चलो ठीक है, तैयार कर लिया है ना, कोई बात नहीं, कर दो पेश। क्यों? क्योंकि सर जो बजट है it is a type of money bill, और मनी बिल को पेश करने के लिए we need prior recommendation of the प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट का प्रायर रिकमेंडेशन चाहिए हमें उसे पेश करने के लिए। तो प्रेसिडेंट साहब से भी पूछा जाता है कि अरे पेश कर दें, तो प्रेसिडेंट साहब बोलते हैं हाँ चलो चलो कर दो कर दो। जब इन सब चीजें हो जाती हैं उसके बाद लोकसभा का जो स्पीकर है, लोकसभा का जो स्पीकर है, इनके द्वारा एक डेट डिसाइड किया जाता है और उस डेट में बोला जाता है कि हाँ इस डेट में हमारा जो बजट है वो इंट्रोड्यूस किया जाएगा। Is it clear to everyone? क्या आपको समझ में आया कि पूरा बजट तैयार कैसे हुआ और कैसे उस डेट तक पहुंचा गया कि इस डेट में बजट को मतलब अब डिस्कस करना है, इस डेट में बजट को इंट्रोड्यूस करना है। समझ में आया आप सभी को? फिर से मैं बता रहा हूँ, सुनना ध्यान से। सबसे पहला चीज क्या था, सब प्रोसेस क्या था पूरा बजट फॉर्मेशन का, कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है, इसका हेड कौन है? Finance minister. Finance minister बोलता है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर को कि भैया आप लोग बजट सर्कुलर पेश करो। बजट सर्कुलर से क्या होगा, बजट सर्कुलर हर एक मिनिस्ट्री को भेजा जाएगा और हर एक मिनिस्ट्री से पूछा जाएगा कि तुम लोग को कितना पैसा चाहिए। चलो ठीक है, पैसा तो चाहिए, काहे चाहिए, what is the justification of your need, what is the justification of your demand. तो एक डिमांड ऑफ ग्रांट्स बनाया जाता है हर एक मिनिस्ट्री के द्वारा और उसको भेजा जाता है sir economic affairs, department of economic affair के पास। इसके अलावा एक डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू भी है जो कि फाइनेंस मिनिस्टर के अधीन ही काम करता है, उसके अंदर ही काम करता है। और वो लोग क्या करता है, प्री बजटिंग मीटिंग्स करता है, प्री बजटिंग मीटिंग्स करता है। इससे फायदा क्या होता है, प्री बजटिंग मीटिंग्स के कारण क्या होता है सर, जो जनरल ओवरव्यू है कि what is the expectation of the people of India from the government, government से क्या एक्सपेक्टेशन है उसके बारे में पता चलता है। फाइनली जो डिमांड ऑफ ग्रांट्स है और जो एक्सपेक्टेशन है, इन सभी को पेश किया जाता है फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा। किसके पास? कैबिनेट मंत्रालय, कैबिनेट मंत्रियों के पास और प्राइम मिनिस्टर के पास। इसके बाद ये लोग कुछ और एस्पेक्ट्स पे बात करते हैं कि पिछले साल का डिमांड ऑफ ग्रांट कितना था, अभी कितना हो गया, इकोनॉमिक रिपोर्ट क्या है, इसके अलावा स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स क्या है, ठीक है, प्रीवियस ईयर का स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स क्या है सर, पुरानी जो गवर्नमेंट है उनका इकोनॉमिक पॉलिसीज कैसा रहा था, इसके बाद टैक्स प्रपोजल क्या है, मतलब टैक्सेस में क्या क्या छेड़खानी किया जाना चाहिए, वो सब के बारे में डिस्कस किया जाता है। और फाइनली ये लोग सब डिसाइड करते हैं कि हाँ यही हमारा बजट होना चाहिए। Then इस चीज को इन्फॉर्म किया जाता है, मतलब इस जो फाइनेंस मिनिस्ट्री होता है, जो फाइनेंस मिनिस्ट्री के जो हेड है, मतलब जो वित्त मंत्री बोलते हैं किसको, सेक्रेटरी जनरल को लोकसभा का, कि हाँ चलो हो गया हम लोग का डिसाइड, हम लोग अब बजट पेश करेंगे। उसके बाद लोकसभा का जो स्पीकर है वो बोलते हैं चलो ठीक है हो गया, ओके वेरी गुड। और ऐसे ही हवा उड़ते उड़ते जाता है किसके पास, प्रेसिडेंट साहब के पास। और प्रेसिडेंट साहब भी हामी भर देते हैं कि चलो ठीक है आप लोग प्रेजेंट करो। समझ में आया? अब एक बात आप लोग के दिमाग में आ रहा होगा, लोकसभा में ही क्यों पेश किया जा रहा है? मेरा क्वेश्चन आप लोगों से, मनी बिल कहाँ पेश किया जाना चाहिए?
मनी बिल कहाँ पेश किया जाना चाहिए? लोकसभा में। That's why it is introduced in the Lok Sabha. ठीक है, अब आप लोग पूछेंगे क्या राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं होता है? नहीं होता है, राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं होता है, वहां पे सिर्फ प्रेजेंट किया जाता है। हम लोग समझेंगे आगे, कल हम लोग देखेंगे क्या क्या प्रोसीजर है, कैसे कैसे करके जो बजट है उसको पास किया जाता है। ठीक है, कैसे नहीं बोलेगा प्रेसिडेंट, मतलब प्रेसिडेंट साहब कैसे नहीं हाँ बोलेंगे, उनको पूरा समरी दिया जाता है, उनको पूरे बजट का समरी दिया जाता है। होता क्या है ना, सुनिएगा, एक और पॉइंट सुन लीजिएगा सर। लोकसभा का स्पीकर के द्वारा एक डेट डिसाइड किया गया ना कि इस डेट में फाइनेंस मिनिस्टर को पेश करना है बजट को लोकसभा में। उसके बाद क्या होता है, मतलब इस डेट को फॉर एग्जांपल डिसाइड किया गया 5th of February 2023 को बजट पेश किया जाएगा। तो फाइनेंस मिनिस्टर क्या करते हैं, ये या तो उस दिन या तो उससे एक दिन पहले एक समरी तैयार करते हैं पूरा बजट का, पूरा बजट का समरी तैयार करते हैं। ठीक है, पूरा बजट का समरी तैयार करते हैं और ये पूरा समरी को ले जाके पहुंचाते हैं कहाँ पे, प्रेसिडेंट के ऑफिस में। और प्रेसिडेंट को बोलते हैं देखिए हुजूर, इतना मैंने मेहनत किया, इतना मैंने समराइज किया चीज़ों को, आप प्लीज़ देख लीजिए। ठीक है, तो सर इतना मेहनत देख के ना प्रेसिडेंट साहब भी मना नहीं कर पाते हैं, वो भी बोलते हैं कि हाँ ठीक है कर दो। और सर इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, इसी को हम लोग बोल सकते हैं कि प्रायर रिकमेंडेशन हमें मिल जाता है प्रेसिडेंट साहब से। या फिर 112 अगर आपको याद होना चाहिए, 112 आपको याद होना चाहिए, ये किसका कार्य है कि ये कार्य होना ही चाहिए, प्रेसिडेंट साहब। समझ में आपको? ठीक है, तो ये इसका समरी था। सो कल हम लोग देखेंगे what is the procedure, क्या प्रोसीजर होगा बजट को पास करने का। Thank you so much for joining today, कल मिलते हैं।